Chapter 14 mensuration worksheet 1 का सिक्स्थ क्वेश्चन है। पिछले वीडियो में हम, हमने पाँच क्वेश्चन तक कर लिए थे, ठीक है। अब हम सिक्स क्वेश्चन से शुरू करेंगे। बस इसमें एक ही मैंने आपको बताया था कि एक ही फॉर्मूला है। एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है? एरिया ऑफ ट्रेपीजियम होता है one by two sum of parallel sides, यानी कि A plus B into distance between them, यानी कि एच, ठीक है। बस इसी फॉर्मूले का हम यूज़ करेंगे और सारे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। ये, ये एक्स, ये मतलब वीडियो देखने से पहले आप वो वाला वीडियो जरूर देख लेना जिसमें हमने फर्स्ट फाइव क्वेश्चन करे हैं। तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या है? ट्वेल्व स्क्वायर सेंटीमीटर गिवन है। If its height, height भी गिवन है। Find the sum of its parallel side, दोनों साइड का सम हमने निकालना है। देखो क्या क्या चीज़ गिवन है, वो चीज़ हम ऐसे फिगर बना लो आप ताकि आपको आसानी हो जाए। हमें हाइट गिवन है, हाइट गिवन है कितनी? थ्री मीटर। हमने ए गिवन नहीं है, बी भी गिवन नहीं है, ठीक है। ए और बी गिवन नहीं है और एरिया गिवन है। एरिया कितना है? एरिया है twelve square centimetre, twelve square metre, twelve, twelve square metre, ठीक है। एरिया हमने निकालना है, एरिया हमें गिवन है और ए प्लस बी हमने निकालना है। इसने कहा है sum of its parallel side, यानी कि A plus B find out करो। ए प्लस बी इसने हमें निकालने के लिए कहा है। तो सारी चीज़ें लिख लो पहले। एच कितना है? थ्री मीटर गिवन है। ए प्लस बी हमने फाइंड आउट करना है, दोनों साइड का सम, दोनों साइड को प्लस करके कितना आएगा वो हमें निकालना है। तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, अ, अ, क्या गिवन है? Twelve, uh, twelve metre square. Area of trapezium होता क्या है? One by two A plus B into H. A plus B हमें निकालना है, इसको नहीं छेड़ेंगे हम। One by two multiply H की वैल्यू कितना है? थ्री, थ्री रख दिया, इक्वल टू ट्वेल्व। अब थ्री मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड, जब उधर जाएगा, और टू डिवाइड कर रहा है, उधर जाके कर देगा मल्टीप्लाई, तो इधर रह गया सिर्फ हमारे पास ए प्लस बी। अब इसको करेंगे थ्री फोर जा ट्वेल्व और फोर टू जा एट, एट मीटर आ गया दोनों साइड का ए प्लस बी, दोनों साइड का सम हमारे पास कितना आ गया? एट मीटर। ये हमारा क्या है? आंसर है। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the area of trapezium is two forty eight square metre and its height is eight metre, ठीक है। Uh, two forty eight square metre तो इसका क्या है? ट्रेपीजियम का एरिया और हाइट दे रखी है eight metre. If one of the parallel side, एक parallel side smaller than the other by four metre, और एक साइड दूसरी साइड से फोर मीटर ज़्यादा है, फाइंड टू पैरेलल साइड्स। अब इस, हम इसमें कैसे करेंगे देखो, ये क्या है, एक ट्रेपिजियम है मान लो, और हाइट दे रखी है इसकी एट, एट हाइट दे रखी है, और एरिया भी गिवन है two forty eight, two forty eight square metre. अब इसने कहा कि आ, देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है। If one of the parallel side is smaller than other by 4 metre, एक साइड दूसरी साइड से 4 मीटर कम है। अगर मैं इस साइड को एक्स लेता हूँ, अगर इस साइड को मैंने एक्स मान लिया तो दूसरी साइड उससे कितनी कम है, 4 मीटर कम है। क्या है, स्मॉलर देन, यानी कि ये हो जाएगी एक्स माइनस फोर। ठीक है, मान लो अगर ये साइड 20 है तो ये कितनी होगी, ये मान लो ये, चलो ये साइड मान लो 10 है तो ये कितनी होगी, अगर एक 10 है तो ये होगी 10 माइनस फोर यानी कि 6 होगी। ठीक है, अगर ये साइड अगर x मानी है हमने तो दूसरी साइड कितनी होगी, x माइनस फोर, इससे 4 कम या इससे कह लें 4 स्मॉलर होगी। ठीक है, तो आप इसको कर सकते हो। अब देखो कै-, कैसे आएगा, h कितना है, 8 मीटर गिवन है, और हमने फर्स्ट साइड a मान ली x और अदर साइड क्या मान ली, x माइनस फोर, इससे 4 कम यानी कि smaller x minus four, b मान लिया हमने x माइनस फोर। अब जो चीज़ गिवन है वो लिख लेंगे हम। हमें गिवन क्या है, area of trapezium 248, one by two A plus, into A plus B into H. Area of trapezium का हमने क्या रख दिया, एरिया इसमें पुट कर दिया इक्वल टू 248। अब ए क्या है, ए है हमारे पास x, ए की जगह x लिख दिया, और b क्या है, x माइनस फोर, ये वैल्यू दोनों की पुट कर दी जो हमने मानी थी। अब, अ, इसको करना है तो टू फोर जा एट, ये तो हो गया कटिंग। अब 4 इधर कर रहा है मल्टीप्लाई, उधर जाके कर देगा डिवाइड, ये तो उधर जाके डिवाइड कर दिया इसने two forty eight by four. अब इधर क्या रह गया, x प्लस एक्स हो जाएगा टू एक्स और ये माइनस फोर अलग से, टू एक्स माइनस फोर, इधर रह गया टू एक्स माइनस फोर और इधर आ गया two forty eight by four, divide करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी टू। तो हमारे पास आया two x minus four equal to sixty two. अब, अ, फोर इधर माइनस कर रहा है, उधर जाके कर देगा प्लस, सिक्सटी टू में फोर हो गया प्लस, यानी कि हो गया सिक्सटी सिक्स। अब टू एक्स का मतलब है two multiply x, two multiply कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड। 66 को 2 ने डिवाइड किया, आया हमारे पास 33। तो फर्स्ट साइड हमने क्या मानी थी, एक्स मानी थी, तो फर्स्ट साइड आ गई 33 मीटर। फर्स्ट साइड आ गई हमारे पास 33 मीटर। अ, और सेकंड साइड क्या आएगी, थर्टी एक्स माइनस फोर, यानी कि 33, एक्स की जगह क्या रखेंगे 33, 33 माइनस फोर यानी कि 29 मीटर। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, इसको कर लेना ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर एट देखो, ये भी पिछले क्वेश्चन जैसा ही सेवन जैसा इंपॉर्टेंट है ये भी question. Find the two parallel side of a trapezium. Parallel side निकालनी है ट्रेपीजियम की, दोनों साइड निकालनी है ए और बी। हुज एरिया is, area हमें गिवन है, एल्टीट्यूड गिवन है। एल्टीट्यूड क्या होता है? हाइट, ठीक है, distance between them, ten decimetre and one of the parallel side is longer than the other side by eight decimetre. अब इसमें भी कंडीशन हमें दे रखी है, हमें क्या जैसे मान लो हमने ये ट्रेपीजियम है, ठीक है, इसका एरिया गिवन है और इसकी हाइट हमें एल्टीट्यूड गिवन है एट टेन डेसीमीटर। ये क्या है, हमें हाइट इसकी गिवन है, ठीक है। और इसने कहा कि एक साइड दूसरी साइड से एट मीटर लॉन्गर है। अगर मैं इस साइड को एक्स मान लूँ तो ये वाली साइड कितनी होगी, इससे एट मीटर ज़्यादा होगी, यानी कि एक्स प्लस एट होगी, ठीक है। यानी कि ए हमें हमने मान लिया एक्स प्लस एट और बी को मान लिया हमने एक्स, ठीक है। कंडीशन क्या दी हुई थी कि एक पैरेलल साइड दूसरी पैरेलल साइड से एट मीटर ज़्यादा है, लॉन्गर है। अगर मैंने इसको x मान लिया तो ये इससे एट मीटर ज़्यादा होगी, ये हो जाएगी x plus eight. और हाइट गिवन है, एरिया गिवन है one point six square metre, ठीक है। अब देखो कैसे करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एच गिवन है ten decimetre, first parallel side हमने मान ली, यानी कि हमने बी को मान लिया या ए को मान लिया, जिस मर्जी को मान लिया, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड पैरेलल साइड यानी कि ए हमने मान लिया x plus eight, इससे एट ज़्यादा यानी कि x plus eight decimetre. ये भी डेसीमीटर में, ये भी डेसीमीटर में, ये भी डेसीमीटर में, तीनों को डेसीमीटर में। मगर एरिया हमें क्या दिया हुआ था, one point six square metre, square metre में दिया हुआ था एरिया। इसको हम डेसीमीटर में चेंज करेंगे क्योंकि यूनिट सेम रखेंगे, डेसीमीटर डेसीमीटर, ठीक है। इस टाइप के जो भी क्वेश्चन आएंगे हम यूनिट को सेम रखेंगे। अगर डेसीमीटर में है तो सबको डेसीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे, अगर मीटर है तो सबको मीटर में। अगर मीटर स्क्वायर को डेसीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो हंड्रेड से करनी पड़ेगी मल्टीप्लाई। हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते ही ये डेसीमीटर में कन्वर्ट हो गया। तो जब वन पॉइंट सिक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई की तो हमारे पास आया one one sixty point zero, point zero point zero लिखने की जरूरत नहीं है, तो आ गया हमारे पास वन सिक्सटी डेसीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया हमारे पास area of trapezium. Area of trapezium हमने इसका फार्मूला लिख दिया one by two A plus B into H equal to one sixty. अब वन बाय टू ए की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस एट रख दी, बी की वैल्यू क्या है, एक्स मानी थी हमने रख दी, इंटू एच क्या था टेन, टेन रख दिया इक्वल टू वन सिक्सटी। अब एक्स एक्स क्या हो गया, टू एक्स हो गया, टू एक्स प्लस एट। अब टू इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, ठीक है, इस टेन बाय टू है तो टू फाइव जा आ जाएगा टेन, फाइव इधर मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके कर देगा डिवाइड। वन सिक्सटी को जब फाइव ने डिवाइड किया आ गया हमारे पास थर्टी टू। तो हमारे पास क्या बचा भाई, इधर बचा टू एक्स प्लस एट, हमारे पास बचा two x plus eight equal to thirty two. अब टू एक्स एट इधर प्लस कर रहा है, उधर जाके एट कर देगा माइनस, यानी कि two x equal to thirty two minus eight, ठीक है। अब 32 में से 8 माइनस होंगे, बचेगा 24। अब 2x का मतलब होता है 2 मल्टीप्लाई x, 2 मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके कर देगा डिवाइड, 24 को जब 2 डिवाइड करेगा हमारे पास आएगा 12, ठीक है। तो फर्स्ट पैरेलल साइड हमने क्या मानी थी, x मानी थी, क्या मानी थी, x मानी थी, यानी कि हमारे पास x की वैल्यू क्या आई है, x की वैल्यू आई है 12 मीटर, 12 हम रख देंगे। और दूसरी साइड क्या थी हमारे पास, x प्लस एट, यानी कि एक्स प्लस एट यानी कि क्या आ जाएगा ट्वेल्व, एक्स की वैल्यू क्या निकाली हमने twelve, twelve plus eight twenty decimetre, ये हमारा क्या आ गया आंसर आ गया। दोनों पैरेलल साइड हमारे पास आ गई, first parallel side twelve metre x माना था जो हमने, second parallel side x plus eight यानी कि ट्वेल्व प्लस एट यानी कि ट्वेंटी डेसीमीटर। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था ये भी, आसानी से हो गया हमारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन इजी है ये भी। The cross section of a canal in the form of a trapezium, एक कैनाल है ट्रेपीजियम की फॉर्म में है ऐसे, ठीक है, एक नहर है ट्रेपीजियम की फॉर्म में है। If the top of the canal is fifteen metre wide, ठीक है, एक दे रखी है फिफ्टीन मीटर, ठीक है, कुछ भी मान लो, चाहे इसको मान लो चाहे इसको मान लो, ठीक है, मान लो ये दे रखी है हमको fifteen metre. If the and the bottom is eight metre, bottom मान लिया हमने एट मीटर, इसको बॉटम मान लो, इसको टॉप मान लो, ठीक है। अ, तो क्या हो गया भाई, एट मीटर और फिफ्टीन मीटर ये आ गया। एंड द एरिया, एरिया दे रखा है वन थर्टी एट स्क्वायर मीटर और हमने हाइट इसकी निकालनी है, फाइंड इट्स डेप्थ, डेप्थ का मतलब हाइट या गहराई जो भी कह लो आप, ठीक है, एच हमने इसका निकालना है। तो जो जो गिवन है वो लिख लो, ए गिवन है फिफ्टीन मीटर, बी गिवन है एट मीटर, एच हमने फाइंड आउट करना है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन यानी कि एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या आया वन थर्टी एट स्क्वायर मीटर, तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है one by two into A plus B into H equal to one thirty eight, तो वन, ए की वैल्यू है फिफ्टीन, बी की वैल्यू है एट, ठीक है, इंटू एच, एच हमने निकालना है। फिफ्टीन और एट कितना होता है ट्वेंटी थ्री, आप ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके डिवाइड कर देगा और टू डिवाइड कर रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई कर देगा। अब इसको हम कटिंग कर देंगे तो ये कटिंग हो जाएगी ट्वेंटी थ्री सिक्स जा, सिक्स पे कटे हो गया और सिक्स टू जा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है। तो हमारे पास एच की वैल्यू क्या आ गई ट्वेल्व आ गई, ये डेप्थ ऑफ द कैनाल आ गई, यानी कि height of the canal, high depth of the canal कितनी आ गई ट्वेल्व मीटर। तो ये भी इजी क्वेश्चन था। इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।